ओम स्यान्ति हम सभी को बावा ने सेवा के फिल्ड में रखा है सेवा क्या है? युग परिवर्तन करना सभी को बावा का मेसेज देना न केवल मेसेज देना लेकिन सत्य ज्यान भी देना सभी को अपने परंपिता से मिलवाना सभी के दुख दर्द टेंशन, समस्याएं, समाप्त करवाना उन्हें गाइड भी करना और उन्हें अच्छे वाइब्रिसंस भी देना वाइब्रिसंस देना हमारी सबसे महत्वपूर्ण सेवा है हम तीनों सेवाएं एक साथ करें वाचा के द्वारा हम ज्ञान देते हैं वो सेवा हमारी चलती है सासात मनसा के द्वारा सभी को स्रेष्ट वाइब्रिसंस मिलते रहें सुभवनाओं का दान मिलता रहे सब को हमारे पास आते ही ऐसा लगता रहे हम अपने परिवार में आगे हम नहीं आगे जहां हमें आना चाहिये था मन सा वाइब्रेशन सम प्रकर्ति को भी देते रहें वायु मन्नल को पावन बनाने के लिए भी देते रहें ये दूसरी सेवा हमारी चलती रहे और तीसरी सेवा है कर्मना कर्मना यग सेवा भी है कर्मना यग में हम किसी भी तरह का कारिये करते हैं या अपने घर को ही यग्य मान कर काम करते हैं तो यग्य सेवा हो जाती है लेकिन जब हम कर्म छेत्र पर रहते हैं तो हमारी धार्नाएं, हमारा गुण, स्वरूप जीवन हमारी प्योरिटी, हमारी श्रेश द्रस्टी दूसरों को बहुत कुछ सिखाए, उनकी सेवा करे काम तो सभी संसार में करते हैं लेकिन जब वो हमें कारिये करते देखें तो ये महसूस करें, ये कितने हलके हैं ये तो ऐसे काम करते हैं, जैसे कि मानों कुछ करते ही न हो संसार में समस्याएं तो सबके ही सामने आती हैं पर जब वो हमें देखें तो उन्हें महसुस हो कि ये कितने तनाव से मुक्त हैं, ये कितने पावरफुल हैं समस्याओं को पार करने में ये कितने समर्थ हैं हमें भी वैसा ही होना चाहिए जब वो आपको परिवार में रहते देखें तो ये देखें के परिवार में तो सभी रहते हैं पर इनके परिवार में कितना प्यार है कितनी अंडरिस्टेंडिंग है कितना खुशी का माहूल है कितना एक दूसरे के सभी लोग सहयोगी है सब एक दूसरे का सम्मान करते हैं, बड़ा हलकावा तवन है परिवार में, मैं पन मेरा तू तू मैं मैं क्रोध एंकार इस से ये मुक्त हैं, हमारा ऐसा परिवारिक जीवन देख कर बहुत बड़ी सेवा होती है, तो हम हर तरह की सेवा लगातार करते चलें, जितना हम गुण स्वरू बनते जाएंगे, दूसरों पर हमारी अमिट छाप पड़ेगी, और दूसरे लोग इससे कुछ ना कुछ प्रेणा अवश्य लेंगे, साथ-साथ अपनी दिंचरिया में, दस मिनट सबेरे, दस मिनट स्याम को, इस अंसार को, या प्रकरती को, दुखी आत्माओं को या वायु मंदल को, स्रेष्ट वाइब्रेशन्स अवश्य दें, इस अंसार में अनेक लोग रोगों से पेडित हैं, उनको वाइब्रेशन्स देकर हम उनकी मदद करें, भले रोगों के जिम्मेदार वो स्वयम रहे हों, उने ने कोई विकर्म किये हों, या वर्तमान में ग सारा दिन चले, इसको ही कहते हैं, एक साथ तीनों तरह की सेवा करना, और मालो हम किसी को समझा रहे हैं, परदर्शनी समझा रहे हैं, तो समझाते हुए आत्मिक दर्श्टी रखना, ये हमारे परिवार के देवकुल की आत्माय आई हैं, इस गुड फिलिंग में रहना, और चलते फिरते भी उसी समय हमारे गुणों की चाप दूसरों पर पढ़ती रहे, ऐसा रहना, ये हैं तीनों तरह की सेवा एक साथ करना, तो आज सारा दिन हम सभी विशेश रूप से ग्लोब को वाइब्रेशन सदेंगे, मैं मास्टर सर्व शक्तिवान, पूर्व जात्मा मेरे सामने है ग्लोब, बाबा की किरने मुझ पर पढ़ रही हैं, और मुझ मेरे मस्तक से निकल कर जा रही हैं पूरे ग्लोब को, जैसे अब ग्लोब काला हो गया है और उसका रंग गोल्डन होता जा रहा है, ऐसे ग्लोब को वाइब्रेशन स बार बार देंगे, ये सारे ज अंसार को वाइब्रेशन स पहुंचाने की स्त्रेष्ट सेवा होगी, ओम स्यंती